Welcome student Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास दस के भौतिक विज्ञान अध्याय वन के बारे में अध्ययन करेंगे। इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस में अंतर क्या है। इसके पिछले भाग में हम लोग पढ़े थे कि उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में क्या अंतर है। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आल वीडियो है, वहां से जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। तो उत्तल लेंस और अवतल लेंस में क्या अंतर है, एक एक लाइन आपको अच्छे से समझाया जाएगा, इसलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए जिससे आपको पूरा समझ में आ जाए। तो यहाँ पे सबसे पहले दो कॉलम बनाएंगे और एक कॉलम में लिखेंगे उत्तल लेंस और दूसरे कॉलम में लिखेंगे अवतल लेंस। तो उत्तल लेंस हो जाएगा और यहाँ पे लिखेंगे अवतल लेंस। आप लोग भी अपने कॉपी में ऐसे बना लीजिए कॉलम को। अब यहाँ कॉलम पहले बना लेंगे और यहाँ पहला लिखेंगे उत्तल लेंस में कि यह किनारे पर पतला होता है। यह लेंस, यह लेंस किनारे पर, किनारे पर क्या होता है? पतला। किनारे पर क्या होता है? पतला होता है। किनारे पर पतला होता है। और यह लेंस जो होगा यह किनारे पर क्या होगा? मोटा होता है। यह लेंस, यह लेंस, लेंस किनारे पर, किनारे पर क्या होता है? यह पतला होता है तो किनारे पर क्या होगा? यह मोटा। किनारे पर क्या होगा? मोटा होता है, मोटा होता है। कितना आसान है। यह लेंस किनारे पर क्या है? पतला होता है। यह लेंस किनारे पर क्या होता है? मोटा होता है। अब दूसरा अंतर समझेंगे। यह बीच में यह लेंस, यह लेंस बीच में, यह लेंस बीच में मोटा होता है। यह लेंस बीच में क्या होता है? मोटा होता है। यह लेंस जो क्या होता है, बीच में क्या होगा? मोटा होता है। और इसमें लिखेंगे यह लेंस बीच में, यह लेंस, यह लेंस बीच में पतला होता है। बीच में क्या होता है? पतला होता है। कितना आसान है। तो अब यहाँ चित्र से अगर समझेंगे तो यह जो लेंस बन रहा है, यह जो है उत्तल लेंस है और यह जो है अवतल लेंस है। तो चित्र से भी आप समझ लेंगे कि वह लेंस जो किनारे पे क्या होता है, पतला होता है और बीच में क्या है, मोटा होता है। और यहाँ पे क्या है, किनारे पर मोटा है और बीच में क्या है, पतला होता है। तो यह दो अंतर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग समझेंगे तीसरा अंतर। तो तीसरा अंतर है, इसे अभिसारी लेंस कहते हैं। इसे अभिसारी लेंस कहते हैं, अभिसारी लेंस कहते हैं। इसे कौन सा लेंस कहते हैं? तो अभिसारी लेंस कहते हैं। और इसका तीसरा है, इसे अपसारी, इसे क्या कहेंगे? इसे अपसारी लेंस कहते हैं। इसे अपसारी, अपसारी लेंस कहते हैं, लेंस कहते हैं। तो तीन अंतर समझ में आ गया होगा। अब सीखेंगे हम लोग चौथा अंतर। चौथा अंतर है, इसका उपयोग, इसका उपयोग, इसका उपयोग दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष में किया जाता है, दोष में किया जाता है, किया जाता है।
इसका उपयोग किसमें करते हैं? दूरदृष्टि दोष में किया जाता है। तो दूरदृष्टि दोष क्या होता है? तो दूरदृष्टि दोष होता है कि वह दोष जो आंखों में ऐसा दोष होता है जो दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देते हैं लेकिन निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देते हैं, ऐसे दोष को क्या कहते हैं? दूरदृष्टि दोष कहा जाता है। तो दूरदृष्टि दोष जब आंख के अंदर बीमारी हो जाता है तो चश्मे में कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ लिखेंगे चौथा जो है, इसका उपयोग, इसका उपयोग निकट दृष्टि दोष, इसका उपयोग कहाँ करेंगे? निकट दृष्टि दोष, दृष्टि दोष में किया जाता है, दोष में किया जाता है। तो निकट दृष्टि दोष क्या है? निकट दृष्टि दोष का मतलब निकट की वस्तुएं अस्पष्ट दिखाई देती हैं और दूर की वस्तुएं अस्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं, ऐसे दृष्टि दोष को क्या कहेंगे? निकट दृष्टि दोष कहते हैं। तो आँख के अंदर अगर निकट दृष्टि दोष का बीमारी हो जाए तो चश्मे में कौन सा लेंस का प्रयोग करेंगे? तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग सीखेंगे पांचवा अंतर। पांचवा अंतर क्या है? तो याद रखेंगे उत्तल लेंस में, उत्तल लेंस में, उत्तल लेंस में, उत्तल लेंस में जब प्रकाश, उत्तल लेंस में जब प्रकाश, प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरण पड़ती है, प्रकाश की किरण क्या होती है? पड़ती है, तो यह केंद्र की ओर, यह केंद्र की ओर, यह केंद्र की ओर की ओर अवशोषित, केंद्र की ओर क्या करती है? अवशोषित करता है।
तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जब उत्तल लेंस, याद रखेंगे, जब उत्तल लेंस में जब प्रकाश की किरण जब पड़ती है तो यह केंद्र की ओर क्या कर लेती है, अवशोषित करता है, अवशोषित करती लिख लीजिए, अवशोषित करती है। और इसमें लिखेंगे पांचवा, अवतल लेंस में, अवतल लेंस में, अवतल लेंस में जब, अवतल लेंस में जब प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरण की किरण पड़, प्रकाश की किरण पड़ती हैं, पड़ती हैं तो प्रकाश चारों तरफ, प्रकाश, प्रकाश चारों ओर, चारों ओर फैलता है। चारों ओर क्या होता है, फैलता है। तो यह पांच अंतर आपको बताया गया। तो पांचवा अंतर को एक बार और समझ लीजिए। उत्तल लेंस में जब प्रकाश की किरण पड़ती है तो यह केंद्र की ओर क्या करती है, अवशोषित करती हैं। और यह अवतल लेंस में जब प्रकाश की किरण पड़ती है तो चारों प्रकाश जो होते हैं पर, क्या होती हैं, चारों ओर से क्या होता है, फैलता है। तो ये अंतर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इस अंतर को अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए और नोट करके एक अच्छे से नोट्स को क्या कीजिए, बना लीजिए और इसको अच्छे से इसको क्या कीजिए, तैयार भी कर लीजिए। तो यदि चैनल पर आप पहली बार आए मेरे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को ऑप्शन को ओके कर लीजिए, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो उसका मैसेज तुरंत आपके पास पहुंच जाए।